हेलो दोस्तों, मैं जीत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे वर्कशीट एक या पाठ एक कह सकते हैं अपन, सौरमंडल में पृथ्वी, कक्षा सात, विषय सामाजिक विज्ञान। ठीक है, तो सीखने के प्रतिबल पर इसके देखिए कोड दिए गए हैं एस एस सात छः सौ एक एन छः सौ दो। सबसे पहले अपन देखेंगे विषय वस्तु का संक्षिप्त परिचय, उसके बाद चलेंगे क्वेश्चंस और आंसर पर। ठीक है ना, तो इसमें अपन को क्या सीखने को मिलेगा, तारों, ग्रहों, उपग्रहों जैसे सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा में अंतर करते हैं और भी बहुत कुछ। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो देखिए अपन चलते हैं संक्षिप्त परिचय पर। रात को आकाश चम चमचमाते हीरे जैसी वस्तुओं से भर जाता है। सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हैं खगोलीय पिंड कहलाते हैं। ठीक है, तो ये आपको ध्यान देना, जो भी वस्तु आसमान में चमकती है क्या कहलाते हैं, खगोलीय पिंड। ये सभी खगोलीय पिंड चमकीले नहीं होते, इनमें से कुछ धुंधले भी होते हैं। कुछ खगोलीय पिंड बड़े आकार के
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में डाउटनट का 8400 400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए, और जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको photo खींचना है, उसे crop करना है और 5 second में आपको मिलेगा video solution. Class six to twelfth, IIT-JEE, NEET और CBSE बोर्ड और सभी स्टेट बोर्ड के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400 400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।
वाले तथा गर्म होते हैं। ये गैसों के बने होते हैं। कहते हैं यही तारे चमचमाते हीरे जैसे दिखाई देते हैं। सूर्य भी एक तारा है। कुछ खगोलीय पिंड में अपनी ऊष्मा एवं प्रकाश नहीं होता, वे तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। ऐसे पिंड को ग्रह कहते हैं, जैसे पृथ्वी जिस पर हम रहते हैं एक ग्रह है। यह अपना संपूर्ण प्रकाश एवं ऊष्मा सूर्य से प्राप्त करती है। ठीक है ना, आगे चलेंगे अपन। सूर्य, ग्रह, उपग्रह तथा कुछ खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्रग्रह, उल्का पिंड आदि मिलकर सौरमंडल का निर्माण करते हैं। हमें उसे हम सौर परिवार का नाम देते हैं, जिसका मुखिया सूर्य है। हमारे सौरमंडल के ग्रह सूर्य से दूरी के क्रम में इस प्रकार हैं: शुक्र, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेन, वरुण, नेश्वरी। ठीक है, तो ये हमारे सभी ग्रह हो गए। सूर्य से दूरी के हिसाब से पृथ्वी तीसरा ग्रह है। तो देखिए सूर्य से दूरी के हिसाब से कैसा है, पृथ्वी तीसरा ग्रह है। आकार में यह पांचवा, आकार में यह पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है।
आकार में देखिए पांचवा है और दूरी के हिसाब से तीसरा है। यह ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी सी पृथ्वी का केवल एक उपग्रह है। चंद्रमा जो पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिन में पूर्ण करता है, ठीक है। तो उपग्रह खगोलीय पिंड है जो ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। पृथ्वी की सतह से ऐसे ऐसी है जिसमें पर्यावरण के तीन महत्वपूर्ण घटक आपस में मिलते हैं तथा एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। पृथ्वी ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे भूमंडल या स्थलमंडल कहते हैं। गैस की परतें जो पृथ्वी के चारों ओर से घिरती हैं उसे वायुमंडल कहा जाता है। पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है जिसे जलमंडल कहा जाता है। पृथ्वी के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ केवल पृथ्वी पर ही पाई जाती हैं। यहाँ ना अधिक गर्म और ना अधिक ठंडा। यहाँ जलवायु और जीवन के लिए आवश्यक गैस ऑक्सीजन मौजूद है। इस कारण पृथ्वी सौरमंडल का अद्भुत ग्रह है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए अभ्यास हेतु वर्कशीट, सौर और सौर परिवार के ग्रहों के नाम अंकित करें। तो ये अभ्यास हेतु वर्कशीट दी गई है आपको। आप चाहें तो यहाँ पर सौर के ग्रहों के अंक, नाम अंकित कर सकते हैं और कोई ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। तो अपन आगे चलते हैं, अपन प्रश्नों के संक्षिप्त उत्तर देखेंगे। जैसे ग्रह और तारे में क्या अंतर है। देखिए तारे स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करते हैं जबकि ग्रह स्वयं प्रकाश उत्सर्जित नहीं करते हैं। जैसे अपनी पृथ्वी स्वयं प्रकाश उत्सर्जित नहीं करती है, है ठीक है ना। तो यह ग्रह है। पृथ्वी को अद्भुत ग्रह क्यों कहा जाता है? पृथ्वी को अद्भुत ग्रह इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर जीवन संभव है। अभी तक जीवन और कहीं भी संभव नहीं हो पाया है, इसलिए पृथ्वी को अद्भुत ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी के परिमंडल के नाम लिखिए। तो पृथ्वी के चार प्रमुख परिमंडल भूमंडल, वायुमंडल, जलमंडल एंड जीवमंडल। तो ये चार परिमंडल के नाम हो गए। आगे देखेंगे अपन, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। सौरमंडल में आकार के क्रम में पृथ्वी कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर। सॉरी, इसमें पांचवा गलत लिखा है, आप तीसरा स्थान कर लेना, पांचवें को काट कर कैसा तीसरा या तीसरे स्थान पर, ठीक है, ये गलत है। सूर्य के सबसे नज़दीक का ग्रह कौन सा है? बुध। आगे चलेंगे, इनमें से तारा है कौन? सूर्य, अभी बताया था। पृथ्वी का चक्कर लगाती है, पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है पश्चिम से पूर्व की ओर, पश्चिम से पूर्व लिख देंगे अपन इसमें। आगे चलेंगे, देखिए अपन को खाली स्थान दिए गए हैं तो खाली स्थान भर लेंगे। सौर परिवार के केंद्र में सूर्य स्थित है, चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है, सूर्य का सबसे दूर का ग्रह वरुण है।
सूर्य पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमने से दिन रात होते हैं। चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर सत्ताईस दिन में पूरा करता है। तो ये भी अपन ने पढ़ा है अभी। आगे चलेंगे अपन। <clears throat> गतिविधि, आओ जमी पर तारे उतारें। ठीक है, तो एक गतिविधि है अपनी। निम्नलिखित सामग्री एकत्रित करें, एक छोटी टार्च, एक काली ड्राइंग शीट, एक सुई, एक सेलो टेप, एक रबर बैंड और एक तसला। ठीक है, तो ये सभी क्रियाकलाप दिया गया है आपको करने के लिए। तो देखिए चरण है अपन का, काली ड्राइंग शीट को बिछाकर उसके ऊपर उल्टा तसला रखकर चारों ओर घेरे पर पेंसिल से मार्किंग कर लेंगे। ड्राइंग शीट पर एक वृत्त बनाएंगे। ठीक है, इसके बाद देखिए अगला क्या करना है अपन को, ड्राइंग शीट पर बने वृत्त के अंदर सुई से छोटे-छोटे बहुत सारे छेद करेंगे। तसले की तली के मध्य में एक टार्च के उस ऊपर की ओर स्विच ऑन करके टेप द्वारा अच्छी तरह चिपका देंगे। नंबर चार, ड्राइंग शीट पर छिद्रित भाग के वृत्त का तसले के मुँह से मिलाने के करके रबर बैंड से कसकर तसले का मुँह बांध देंगे। इसके बाद देखें, तसले किसी अंधेरे कक्ष में ले जाएं। देखेंगे कि काली ड्राइंग शीट से सुई के छिद्रों में से टिमटिमाते प्रकाश स्रोत बिल्कुल आकाश में झिलमिलाते टिमटिमाते तारों की तरह ही लगेंगे। देखो हमने ज़मीन पर तारे उतार लिए, ठीक है ना। यह हमारे तारों भरे रात्रिकालीन आकाश का सुंदर मॉडल होगा। तो ये सब करना है अपन को स्कूल में, जो भी आपका टीचर कराए तो आपको कर लेना है और नहीं कराए तो कोई बात ही नहीं। तो अपन जाएंगे स्व आकलन पर, जो कि स्वयं के द्वारा आकलन होता है। आप चाहें तो अपने हिसाब से इसमें आंसर्स भर सकते हैं। सूर्य के सबसे पास का ग्रह है बुध, वैसे आपको यही भरना है तो आप यही भर लेना। आकाश की दृष्टि से बड़ा ग्रह है बृहस्पति। किस ग्रह पर जीवन संभव है? पृथ्वी पर। आगे है अपना सूर्य से सबसे दूर का ग्रह है वरुण। तो देखिए इस वर्कशीट में केवल इतना ही, देखिए अपना लास्ट पेज है 135। तो अगले पेज पर चलेंगे अपन 136, 136 से आगे देखेंगे अगली वर्कशीट पर। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि सभी के पास इस वीडियो के सॉल्यूशन पहुंच सके, ठीक है। और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।